नमस्कार, Misson Health के सजीव फोन इन कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा विषय है माँ संपूर्ण प्यार। एक औरत के लिए एक शिशु को जन्म देना बहुत ही सुखद और प्राकृतिक अनुभव होता है। माँ द्वारा अपने नवजात को स्तनपान कराने से उसकी मानसिक और उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता दोनों का विकास होता है। माँ के दूध से बच्चे को शारीरिक स्वास्थ्य भी मिलता है और इसी के साथ साथ अगर बात करें कि जन्म के एक घंटे के अंदर अगर माँ का दूध बच्चे को पिला दिया जाता है तो उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता के साथ साथ जो उसका स्वास्थ्य होता है वो भी और बेहतर होता है। एक घंटे के अंदर दूध पिलाने से मृत्यु जो दर है वो 20% कम पाई भी गई है और इसी के साथ साथ जो छः माह तक स्तनपान कराने की प्रक्रिया है उससे जो बच्चे का दस्त और निमोनिया जैसी रोग होती है उसमें भी कमी लाई जा सकती है, यानी कि माँ का दूध अमृत समान होता है। तो आज इस विषय पर हमसे बात करने के लिए और अपने विचार साझा करने के लिए और आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में विशेषज्ञ के रूप में मौजूद हैं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की वरिष्ठ परामर्शदाता डॉक्टर अरुणा नारायण जी। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। तो आपका भी बहुत बहुत स्वागत है और विभिन्न क्षेत्रों से आए स्टूडियो में मौजूद अपने सभी जो साथी हैं उनका भी मैं बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा। तो आप अपने सवाल पूछ सकते हैं, अपनी जिज्ञासाओं को शांत कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। और हमसे बात करने के लिए हमारे फ़ोन नंबर्स हैं शून्य पाँच दो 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 शून्य पाँच सात पाँच छः, इसी के साथ साथ शून्य पाँच दो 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 आठ आठ छः नौ आठ और हमारा टोल फ्री नंबर मौजूद है जो है एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य पाँच दो तीन तीन। तो इन नंबर्स पर फ़ोन करके आप हमसे लाइव जुड़ सकते हैं हमारे इस कार्यक्रम से। और हाँ, फ़ोन करने से पहले आप अपने टीवी का जो वॉल्यूम है वो ज़रूर कम कर लीजिएगा। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपसे यही सवाल पूछना चाहेंगे कि अगर संस्थागत प्रसव की बात करें तो इसके क्या फ़ायदे हैं?
जी। देखिए, संस्थागत प्रसव पहले कहते किसको ये मालूम होना ज़रूरी है।
जी।
कोई भी प्रसव अगर डॉक्टर्स स्टाफ के, जो हमारा प्रशिक्षित स्टाफ है उसकी प्रेजेंस में होता है तो वो संस्थागत प्रसव है।
जी। हम्म
वो सरकारी अस्पताल में भी हो सकता है, प्राइवेट अस्पताल में भी हो सकता है, लेकिन ज़रूरी ये है कि जो लोग डिलीवरी करा रहे हैं वो ट्रेंड हैं, कुशल हैं।
जी।
तो संस्थागत प्रसव अगर होता है तो देखिए बहुत सारी इमरजेंसी हो जाती है। कई बार क्या होता है कि बच्चा पैदा हुआ, माँ के संग भी इमरजेंसी हो सकती है या फिर बच्चे के साथ भी हो सकती है।
हम्म हम्म जी।
तो अगर वो हॉस्पिटल में है तो स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं, देखभाल कर लेते हैं, उनकी जान बचा सकते हैं।
हम्म
लेकिन यहीं पे अगर ये बच्चा घर में पैदा होता है तो कोई देखने वाला नहीं है, तो उसमें बच्चे की जान को भी खतरा है, माँ की जान को भी खतरा है।
हम्म जी। जी।
तो संस्थागत प्रसव अगर कराते हैं तो हम किसी भी प्रकार के खतरे से बचते हैं और मृत्यु दर में कमी लाते हैं।
जी, तो संस्थागत प्रसव क्यों ज़रूरी है ये हमने जाना। आइए अब आगे बढ़ते हैं और अपने जो यहाँ पे दर्शक हैं उनसे पूछ लेते हैं कि आप अपना सवाल पूछिए। रंजना जी, सबसे पहले आप अपना सवाल पूछ सकते
डॉक्टर साहब अगर कोई स्त्री अपने घर में ही बच्चे को जन्म देती है तो उसकी देखभाल किस तरह से होनी चाहिए?
देखिए, जैसे कि अभी हमने आपसे बताया कि प्रसव संस्थागत होना हमेशा बेहतर होता है, हमेशा अच्छा होता है कि हॉस्पिटल में डिलीवरी कराएं।
हम्म
लेकिन अगर कहीं मजबूरी है, अचानक हो गया, शिफ्ट नहीं कर पाए, ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉब्लम हो गई, तो अगर ऐसी स्थिति आ ही जाती है तो दो तीन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। डिलीवरी के समय जो नाल काटी जाती है वो बिल्कुल नए ब्लेड से कटनी चाहिए। कई बार मैंने देखा है कि घरों में जो डिलीवरी होती है उसमें चाकू का इस्तेमाल करते हैं, गाँवों में हंसिए का इस्तेमाल कर लिया जाता है या ब्लेड को उबाल के यूज़ कर लेते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, हमेशा नया ब्लेड ही इस्तेमाल करना चाहिए। उसके बाद जब कट जाए नाल, उसके बाद उसको जो धागा बांधना है उसको भी अच्छे से उबाला हुआ हो और उसको धूप में सुखाया हुआ हो, उससे बांधना काटना, उसको बांधना चाहिए और नाल पे कुछ भी नहीं लगाना चाहिए। तो दो तीन चीज़ें तो ये इम्पोर्टेंट है। फिर बच्चे के शरीर के तापमान को बचाए रखना बहुत ज़रूरी होता है। यानी कि बच्चा जब पैदा होता है तो वो अंदर एक बहुत गर्म एटमॉस्फेयर में होता है और जब बच्चा बाहर आता है तो बाहर ठंडक होती है, तो ऐसे में ठंडक में बच्चे को ठंड लगने का डर होता है। तो बच्चे को तुरंत सुखा करके और अच्छे से कपड़ों में लपेट देना चाहिए और बच्चे को माँ के साथ चिपका के लिटा देना चाहिए।
आइए अपने आगे सफ़र में बढ़ते हैं और हमारे जो स्टूडियो में मौजूद हैं स्वर्णिमा जी, आप अपना सवाल पूछ सकती हैं।
जी जी।
मेरा सवाल यही है कि स्तनपान का क्या महत्व है?
देखिए, अभी जैसे शुरू में ही कहा गया कि स्तनपान जो है बच्चे को समुचित पोषण तो देता ही है, शारीरिक और मानसिक विकास में भी बहुत सहायक होता है। बच्चा अगर माँ का दूध पीता है तो बच्चे को पूरा पोषण मिलता है, यानी कि माँ का दूध कंप्लीट फूड है बच्चे के लिए, न्यूट्री कंप्लीट न्यूट्रिशन है। साथ में वो बच्चे की बीमारियों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है, यानी कि रोग प्रतिरोधी क्षमता बच्चे की बढ़ती है, जिससे कि बच्चे को इन्फेक्शंस नहीं होने पाते।
फिर बच्चे का मानसिक विकास बहुत अच्छा होता है। जो बच्चे केवल माँ के दूध पे रहते हैं शुरू में छः महीने, उन बच्चों का मेंटल जो स्टेटस है बहुत अच्छा होता है, इंटेलिजेंट होते हैं वो बच्चे, बहुत आईक्यू अच्छा होता है।
हम्म।
तो जिन बच्चों को केवल माँ के दूध पे रखते हैं उन बच्चों का शारीरिक, मानसिक और देखा जाए तो भावात्मक विकास, क्योंकि बच्चा इमोशनल सपोर्ट मिलता है माँ से।
जी। और इसी के साथ साथ जब आपने अभी बात कही कि नवजात शिशु जब पैदा होता है तब बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिनका ध्यान रखना पड़ता है, तो मैम आपसे आप जानना चाहेंगे कि जब नवजात शिशु पैदा होता है तो कौन-कौन सी ऐसी सावधानियां बरतनी चाहिए उसको संभालने में?
जी। जी जी। देखिए, हमने कहा जैसे कि जब से बच्चा पैदा हुआ तो हमारे, हम लोग जब बड़े होते हैं, जो अडल्ट्स हैं, उनके शरीर में तापमान के कम या ज़्यादा होने से के अगेंस्ट उसको तैयार होने की हम लोग के अंदर क्षमता होती है, और ये क्षमता होती है ब्रेन में हाइपोथैलेमस के थ्रू।
हम्म, हम्म,
लेकिन जब बच्चा पैदा होता है तो उसका ये क्षमता उसके अंदर नहीं होती है, यानी कि बच्चा अगर पैदा होगा तो उसके अंदर अगर ठंड लगेगी तो ठंडक लग जाएगी, अगर गर्मी होगी तो उसे गर्मी लग जाएगी।
जी। हम्म,
उसके अगेंस्ट उसके पास तैयारी नहीं होती है शरीर में कि वो इसके अगेंस्ट लड़ सके। तो इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चे के शरीर के तापमान को बनाए रखा जाए, और तापमान को बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चे को ठंडा ना रखा जाए और बच्चे को हमेशा कपड़ों की कई परतों में लपेट के माँ के साथ चिपका के लिटाया जाए।
हम्म, हम्म, जी।
एक तो ये चीज़ ज़रूरी है। दूसरी चीज़ ज़रूरी है कि बच्चे को पोषण पूरा मिले, और पोषण मिलने के लिए क्या ज़रूरी है, बच्चे को माँ का दूध मिले।
हम्म, जी।
जैसा कि भी आपने कहा कि पैदा होने के एक घंटे के अंदर माँ का दूध देना चाहिए, वो बहुत ही अच्छा होता है।
जी, जी।
कोलोस्ट्रम कहते हैं हम लोग उसे, हम लोग सामान्य भाषा में पीयूष भी कहते हैं।
हम्म, हम्म, जी।
पीयूष का मतलब अमृत। तो वो बच्चे को माँ अमृत दे रही है यदि वो बच्चे को एक घंटे के अंदर अपना दूध पिला रही है।
हम्म। स्टूडियो में हमारे साथ बहुत सारे साथी मौजूद हैं, तो आइए उनका भी सवाल पूछ लेते हैं। जया जी, आप अपना सवाल पूछ सकती हैं।
हेलो मैम, मैं मेरा सवाल है ये कंगारू मदर केयर क्या होता है?
आपने बहुत अच्छा सवाल किया। होता यह है कि कई बार हमारे बच्चे कम वज़न के पैदा होते हैं। एक सामान्य बच्चा अगर सामान्य वज़न का पैदा होता है तो ढाई किलो या उससे अधिक का होना चाहिए, लेकिन अगर बच्चा ढाई किलो से कम का है तो उसके शरीर में तापमान को बनाए रखने की क्षमता उससे भी कम है, जो सामान्य बच्चे से भी कम है, तो उसको और भी ज़्यादा गर्मी की ज़रूरत है। तो जैसे हम लोग कहते हैं कपड़े में लपेट के बच्चे को रखना है, उससे भी ज़्यादा अच्छी गर्मी तब मिलती है जब बच्चा माँ के सीधे त्वचा के संपर्क में आता है, यानी कि माँ के स्किन टू स्किन कांटेक्ट।
हम्म, जी।
उसमें क्या करते हैं कि माँ के साथ बच्चे को एकदम माँ के कपड़े हटा करके बच्चे को चिपका देते हैं और ऊपर से कपड़ा लपेट देते हैं।
हम्म,
उससे बच्चे को सीधे माँ की गर्मी मिलती है शरीर की, उससे बच्चे का विकास बहुत अच्छा होता है और बच्चे को इन्फेक्शंस नहीं होने पाते। जैसे कंगारू होता है ना, वो अपने बच्चे को, उसका बच्चा प्रीटर्म पैदा होता है और उसको अपनी थैली में रखे रहता है, फिर बच्चा धीरे धीरे उसी गर्मी के साथ बढ़ता है। उसी तरीके से हम लोग ने पुरुष मनुष्य में भी एक कंगारू मदर केयर ढूंढ ली। और ये ज़रूरी नहीं कि माँ ही ये काम करे, ये गर्मी देने का काम माँ पिताजी, बाबा, दादी कोई भी कर सकते हैं। और जिन बच्चों का वज़न बहुत कम होता है या बहुत कम समय के बच्चे होते हैं, उनको हम लोगों ने इसे चिपका के रखा है और दिन में चार से छः घंटे अगर हर दिन बच्चों को सीधे त्वचा के स्पर्श में रखा जाए, ऊपर से लपेट दिया जाए, तो इन बच्चों का विकास बहुत अच्छा होता है और उन लोगों का वेट गेन बहुत अच्छा होता है।
हम्म, हम्म।
तो ये कंगारू मदर केयर कहलाती है।
तो कंगारू मदर केयर के बारे में हमने जाना। तो सुरभि जी, अब आप अपना सवाल पूछ सकती हैं, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं।
नमस्ते मैम, मेरा नाम सुरभि मिश्रा है। मेरा प्रश्न है कि नवजात बच्चे को कितने अंतराल पर स्तनपान कराना चाहिए?
अक्सर क्या होता है कि लोग ये सोचते हैं कि बच्चा पैदा हुआ तो वो अपने आप तो बता नहीं पाएगा कि कब दूध पीना है, तो उसको घड़ी बांध के दूध पिलाएं, दो दो घंटे पे, तीन तीन घंटे पे। तो इसका जवाब ये है कि ऐसा कभी ना करिए।
हम्म, हम्म।
बच्चे को दूध हमेशा डिमांड पे देना चाहिए।
हम्म।
जब बच्चा रोए, बच्चा दूध मांगे तब दूध देना चाहिए। अगर बच्चा अच्छी नींद, सुख की नींद सो रहा है तो दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे, यहाँ तक कि चार घंटे भी सो रहा है तो इसका मतलब उसका पेट भरा हुआ है, रो नहीं रहा है।
हम्म, हम्म।
अक्सर माँ को मैंने देखा है कि जगाई जा रही हैं और रो रहा है वो, क्यों जगा रही हो, दो घंटे हो गए दूध नहीं पिया उसने।
हम्म, हम्म।
तो ऐसा नहीं है, ये गलत है। बच्चे को हमेशा डिमांड फीडिंग करनी चाहिए, जब बच्चा रोए तभी दूध देना चाहिए, उसके अलावा नहीं देना चाहिए।
डॉक्टर साहब, आपने गर्भनाल की बात करी थी नवजात शिशु के बारे में, तो उसके बारे में थोड़ा विस्तार से जानना चाहेंगे कि जो गर्भनाल होता है उसका कैसे ख्याल रखना चाहिए और ये कितने दिनों में सूख जाता है?
जी जी। देखिए नॉर्मली क्या होता है कि ये तो एक जो गर्भनाल है उसी से प्लेसेंटा से बच्चा जुड़ा रहता है।
जी।
जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो सारा पोषण उसको उसी के ज़रिए मिलता है, लेकिन जब बच्चा बाहर आ गया तब बच्चा माँ के दूध पे रह गया, उसको पोषण की ज़रूरत है, इसलिए उसको काट दिया जाता है, वो अपने आप ही सूख जाएगा।
हम्म, हम्म। जी।
होता क्या है कि गाँवों में ख़ासतौर से, यहाँ तक कि शहरों में मैंने देखा है कि लोग उसको क्रीम लगाएंगे, उस पर दवा लगाएंगे, लाल दवा लगाते हैं, पाउडर छिड़कते हैं, स्पिरिट सब, कुछ ज़रूरत ही नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमको उसको मेंटेन तो करना नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
हम कोई चीज़ लगा रहे हैं मतलब उसको हमको रखना है, रखना थोड़ी है, वो तो सूख के अपने आप ही आठवें दसवें दिन गिर जाएगी।
हम्म, हम्म,
तो इसलिए उसका कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उस पर कुछ लगाना भी नहीं है।
हम्म।
अक्सर लोग तेल घी लगा देते हैं, गाँव में बहुत से लोग मिट्टी लगाते हैं, तो कुछ भी नहीं लगाना है।
हम्म,
नाल को बिल्कुल सूखा खुला छोड़ देना है, वो अपने आप झड़ के गिर जाएगी। अगर आप कुछ लगाएंगे तो इन्फेक्शन का ज़रिया है, उससे बच्चों को इन्फेक्शन होने का डर है और बच्चा बीमार हो सकता है।
तो इन्फेक्शन का खतरा ना हो इसलिए गर्भनाल को बिल्कुल ना छेड़ें।
हाँ। <laughs> बिल्कुल।
और इसी के साथ आइए अपने अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। पुष्पा जी, आप अपना अगला सवाल पूछ सकती हैं।
डॉक्टर साहब मेरा आपसे एक सवाल है। अक्सर कहा जाता है कि बच्चे को छः महीने तक माँ का दूध पिलाना चाहिए, इसका क्या महत्व है डॉक्टर?
जी। देखिए, मैं बच्चों की स्पेशलिस्ट हूँ, अच्छा हॉस्पिटल में अक्सर देखा डिलीवरी के बाद बच्चे को लेके दादी जी के बाहर बैठी हैं, नानी बैठी हैं और बच्चे को शहद चटा रही हैं, गुट्टी चटा रही हैं या और भी कुछ ना कुछ शक्कर पानी का घोल पिलाया जा रहा है कि बच्चा भूखा होगा, ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म।
जब बच्चा पैदा होता है तो उसके बाद बच्चे को कुछ भी नहीं देना चाहिए, माँ का दूध ही पहली चीज़ होनी चाहिए बच्चे को दिया जाए और उसके बाद छः महीने तक बच्चे को कुछ ना दे, सिर्फ माँ का दूध दें, तो बच्चे का मतलब स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है, बच्चे को कोई इन्फेक्शंस नहीं होने पाते और बच्चे का मानसिक शारीरिक विकास बिल्कुल समुचित रूप से होता है।
चलिए, ये तो एक बहुत ही अच्छी बात हो गई कि कैसे पता चल पाएगा। ये भी बहुत मामूली बात होती है लेकिन बहुत ध्यान रखने की।
बहुत मामूली है, लेकिन अक्सर माएँ घबराती हैं। मेरे पास भी अक्सर माएँ लेके आती हैं कि बच्चे का पेट नहीं भर रहा है।
जी। जी।
तो और आप जो सवाल पूछ रही थी कि छः महीने तक पिलाने से फ़ायदा क्या है, तो यही फ़ायदा है कि बच्चे को ऊपर से हम कुछ नहीं दे रहे हैं, ऊपर का दूध नहीं देंगे, पानी नहीं देंगे, कुछ और गुट्टी वगैरह नहीं देंगे, तो बच्चे को इन्फेक्शन नहीं देंगे और इन्फेक्शन नहीं होगा तो बच्चा ठीक रहेगा, <laughs> स्वस्थ रहेगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि माँ का दूध कंप्लीट न्यूट्रिशन है, तो बच्चे को न्यूट्रिशन तो मिल ही रहा है, तो पूरा है,
इसलिए शुरुआत में ही कहा था कि माँ का दूध अमृत समान होता है।
अमृत समान होता है, बिल्कुल।
तो आइए एक और फ़ोन कॉल की ओर अब बढ़ते हैं। लखनऊ से ये फ़ोन कॉल है हमारे पास, सुन लेते हैं क्या है उनका सवाल। हेलो, आप अपना सवाल पूछ सकती हैं।
अ, मैं ये पूछना चाह रही थी सर आपसे
जी बताइए।
मौसम जैसे चेंज हो रहा है और जैसे नवजात शिशु है, छोटा-सा बच्चा है 6 महीने का, तो मौसम में नहीं पता चल पाता है कि कैसे बच्चे का ध्यान रखना चाहिए हमें। तो मैं आपसे कुछ सजेशन रही थी कि कुछ हमें तरीका बताएँ जिससे मैं बच्चे का ध्यान रख सकूँ।
हम्म, हम्म,
देखिए, दो ही चीज़ें बतानी है आपको। पहली चीज़ तो ये कि बच्चे को केवल अपना दूध पिलाइए, क्योंकि एक महीने का बच्चा है तो माँ के दूध के अलावा कुछ नहीं मिलना है उसे।
हम्म, हम्म,
और दूसरे, उसको बराबर गर्म रखिए, उसको अच्छे से कई परतों के कपड़ों में लपेट के और जहाँ तक हो सके अपने पास ही चिपका के लिटाइए, जिससे बच्चे के शरीर की गर्मी बनी रहे।
हम्म।
उसको अच्छे से ओढ़ा पहना के रखिए, सर खुला ना रहे, पैर खुले ना रहे, मोज़े पहनाइए, टोपी पहनाइए और बच्चे को लपेट के रखिए। तो बच्चे के शरीर के तापमान को बनाए रखिए, बच्चे को इन्फेक्शन मत होने दीजिए। इन्फेक्शन ना होने के लिए ज़रूरी है कि ऊपर से कुछ भी मत दीजिए।
चलिए, तो माँ का जो संपूर्ण प्यार है एक तरीके से वो शिशु तक पहुंचे और शिशु अपने आप ही स्वस्थ रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इसी के साथ विदिशा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, उनका अगला सवाल।
मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि अगर माँ का दूध बच्चे के लिए कंप्लीट नहीं हो पा रहा है या पर्याप्त नहीं है तो ऐसे में बच्चे को क्या देना चाहिए?
अक्सर माएँ शिकायत करती हैं कि बच्चे का पेट नहीं भर रहा और शायद बच्चे को मेरा दूध पूरा नहीं पड़ता।
हम्म,
तो यहाँ पे भी मैं दो तीन चीज़ें कहना चाहूँगी। पहली चीज़ तो ये कि हर माँ को ये पूरा विश्वास होना चाहिए कि मेरे पास बच्चे के लिए पूरा दूध है।
हम्म,
ऐसा नहीं होता कि कोई भी माँ दुनिया में ऐसी नहीं है जिसके पास अपने बच्चे के लिए पर्याप्त दूध ना हो, बशर्ते कि उसके अंदर विश्वास हो, आत्मविश्वास बनाए रखना चाहिए।
हम्म,
उसको ऐसा एटमॉस्फेयर ज़रूर देना चाहिए जिसमें कि बच्चे को अच्छे से अपना दूध पिला सके।
कई बार क्या होता है कि बहुत भीड़ भड़का है, कमरा एक ही है, प्राइवेसी नहीं है, तो उसमें माँ घबरा जाती है।
हम्म।
उस समय कई बार बच्चे को दूध पूरा नहीं मिलता। और जैसे कि मैंने कहा कि बच्चा दिन भर में पाँच छः बार पेशाब कर रहा है, बच्चे का वज़न ठीक से बढ़ रहा है, इसका मतलब बच्चे को पूरा दूध मिल रहा है।
हम्म।
एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं कहना चाहूँगी वो ये होती है कि अक्सर माओ को मैंने देखा है कि वो एक तरफ से दूध पिलाती है चार पाँच मिनट और फिर दूसरे स्तन से चार पाँच मिनट। उनको लगा कि उन्होंने बच्चे को दूध दस मिनट पिला दिया और बस बच्चे को लिटा दिया, लेकिन बच्चा थोड़ी देर के बाद फिर रोने लगता है। उसकी वजह यह है कि जब माँ दूध पिलाती है तो आरंभ का पाँच छः मिनट के दूध में ज़्यादातर पानी होता है और उसमें ग्लूकोज होता है, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
और जो बाद का दूध होता है पाँच दस मिनट का, उसमें होते हैं प्रोटीन्स और फैट्स, जो ज़्यादा कैलोरी देते हैं, ज़्यादा समय तक चलते हैं।
हम्म।
तो होता ही कि माँ ने एक साइड से भी वो पिला दिया ग्लूको, समझ लीजिए कार्बोहाइड्रेट और पानी, और दूसरी तरफ से वही पिला दिया, तो बच्चे का मिला क्या, शक्कर, समझ लीजिए शक्कर और पानी का घोल मिल गया, तो बच्चे का पेट खाली हो गया, तो फिर रोने लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर माँ एक ही साइड से कम से कम पंद्रह मिनट तक दूध पिलाएगी तो बच्चे को कार्बोहाइड्रेट, पानी, प्रोटीन, फैट सब मिलेंगे, तो बच्चे को पूरा पोषण भी मिलेगा और बच्चे का पेट भरा रहेगा, वो आराम से दो घंटे तक सोएगा या खेलेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि एक तरफ से पहले पिलाइए पंद्रह मिनट बीस मिनट, उसके बाद ही सेकंड टाइम जब पिलाइए तो दूसरी तरफ से पिलाइए। ये बताना बहुत ज़रूरी है। जैसे हम लोग फोर मिल्क और हाइंड मिल्क कहते हैं, ये बहुत ज़रूरी होता है।
जी। आइए इसी के साथ अगले फ़ोन कॉल की ओर बढ़ते हैं। रायबरेली से हमारे साथ भैया जी जुड़े हुए हैं, आइए उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो हाँ डॉक्टर साहब से बात करनी थी।
जी।
हेलो।
जी, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
हाँ मैम से एक सवाल है कि नवजात शिशु को किसी दूसरे की गोद देने से समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए हमें?
हम्म।
फिर दूसरे की गोद में, हाँ देखिए गोद में देने में दो तीन चीज़ों का डर होता है।
नवजात किसी गोद में देने से पहले कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है?
एक तो इन्फेक्शंस का डर होता है बहुत ज़्यादा, और इसमें एक बहुत ही सिंपल सा मैं एग्जांपल देना चाहूँगी कि अक्सर हम लोगों के यहाँ छठी होती है बच्चे की, या बरहा मनाया जाता है कि बच्चे का दृष्टान कर रहे हैं।
हम्म। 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 जी, जी। हम्म।
उसमें क्या होता है कि बच्चे ढोलक बजती है, सब औरतें आती हैं, गाना बजाना होता है, फिर बच्चे को लेकर एक बच्चे से औरत से दूसरे बच्चे गोद में दिया जाता है दूसरी औरत के, और हर औरत जो बच्चे को लेती है वो अपना कुछ रुपया निकाल के उसके ऊपर रखती है।
हम्म। हम्म। जी, जी।
रुपया जो है वो इन्फेक्शन का बहुत बड़ा स्रोत है।
हम्म।
बच्चे के ऊपर रुपया मत रखिए, क्योंकि अगर देना भी है पैसा तो माँ को दे दीजिए, उनके दादी बाबा को दे दीजिए, लेकिन बच्चे को मत दीजिए, क्योंकि वो बच्चे को टच करेगा उससे इन्फेक्शन होने का बहुत बड़ा खतरा है।
जी। हम्म। अगला फ़ोन कॉल हमारे पास दिल्ली से आया है खुशबू जी का, आइए उनसे बात कर लेते हैं, उनका सवाल जान लेते हैं।
हेलो।
हेलो।
गुड इवनिंग ma'am.
हाँ बताइए।
जी, गुड इवनिंग खुशबू जी, आप अपना सवाल पूछ सकती हैं।
हाँ जी, मैं ये जानना चाह रही थी मैम से कि जो मैम न्यू बॉर्न बेबी होता है उसकी जो नाभि होती है वो लगभग कितने दिनों में सूख जाती है?
हम्म। हम्म।
नॉर्मली आठ से दस दिन में गिर जाती है।
हम्म।
अगर उसमें कुछ भी नहीं लगाएंगे तो बिल्कुल ठीक रहेगा, कुछ लगाएंगे तो पकने का डर है।
ओ ओके।
हम्म।
तो ये उनका सवाल था। और गर्भनाल की बात हुई है तो डॉक्टर साहिबा एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा। अगर मान लीजिए कोई इन्फेक्शन आ जाता है और गर्भनाल इन्फेक्टेड हो जाता है, उस स्थिति में हमें कैसे करके उसको रोक सकते हैं?
जी। जी जी। देखिए, ऐसी स्थिति में बेस्ट तो ये होता है कि आप किसी भी पास के अस्पताल में जाकर के डॉक्टर को दिखा ज़रूर लें।
हम्म।
प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, जिला चिकित्सालय है, कहीं भी जाके दिखा लें, उसकी नाभि को साफ़ कर दिया जाएगा।
जी।
अगर ज़रूरत होगी तो उसको एंटीबायोटिक्स देनी पड़ेंगी, क्योंकि अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है तो बच्चे का ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है।
हम्म, हम्म। एक और हमारे कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेलो। हेलो।
हाँ, हम मैम से एक सवाल पूछना चाह रहे थे कि एक, एक जो नवजात शिशु होता है वो सामान्यतः कितने समय तक सोना मतलब सोना चाहिए उसे?
जी बिल्कुल, अपना सवाल पूछिए। कितने समय तक सोना चाहिए?
कितना सोना चाहिए? अच्छा, देखिए सामान्यतः जब बच्चा पैदा होता है तो उस समय तो वो 20 से 22 घंटे सोता है।
जी। हम्म,
धीरे धीरे बच्चे के सोने का टाइम कम होता जाता है, लेकिन फिर भी एक वर्ष की उम्र तक बच्चे 12 से 18 घंटे के बीच में सोते हैं।
हम्म,
वो अच्छे है, सोना चाहिए।
हम्म, हम्म।
जितना बच्चा सोएगा उतना ही विकास अच्छा होगा।
स्वस्थ होगा।
हाँ।
तो इसी बात के साथ आइए एक बार फिर से स्टूडियो में जुड़ जाते हैं। राहुल हमारे साथ मौजूद है, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं राहुल।
हेलो मेरा सवाल ये है मैम कि नवजात शिशु को कितने दिन में नहलाना चाहिए?
हम्म।
अभी तक मालूम क्या होता था सामान्यतः कि बच्चा पैदा हुआ और तुरंत दाई ने लिया और उसको कड़वे तेल से उन्होंने उसको पोंछा और कड़वे तेल से उन्होंने जो उसके ऊपर वाइट वाइट लगा होता उसको साफ़ किया और तुरंत नहला दिया।
हम्म, हम्म।
जबकि कायदा ये है कि बच्चे को तापमान बनाए रखने के लिए एक हफ्ते तक ना नहलाएं।
हम्म।
पैदा होने के बाद बच्चे के शरीर पर जो पतली सी एक सफ़ेद सफ़ेद सी लेयर होती है, मोमी लेयर होती है, जिसे वैक्सी लेयर होती है, वो एक्चुअली वर्निक्स केजियोसा होता है, जो बच्चे के शरीर के तापमान को प्रोटेक्ट करता है और बच्चों को इन्फेक्शन से भी बचाता है।
हम्म। हम्म।
तो बच्चे का उस चीज़ को साफ नहीं कराना चाहिए, बच्चे के गीलेपन को पोंछ देना चाहिए और उसके अलावा बच्चे को कपड़ों में लपेट के माँ के पास रखना चाहिए। कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चे को एक सप्ताह तक ना नहलाएं। अगर बहुत गर्मी के दिन है तो कम से कम तीन दिन के बाद नहलाएं।
जी। आइए एक कॉलर हमारे साथ जुड़ जाते हैं तो उनका सवाल जान लेते हैं पहले। हेलो।
हेलो, मैं राधा बोल रही हूँ।
जी राधा, आप अपना सवाल पूछ सकती हैं।
जी, मैं ये जानना चाह रही थी कि जिन माताओं को बच्चा मतलब जो छोटा बच्चा होता है, नवजात शिशु होता है, अगर उन माताओं को दूध नहीं होता है तो क्या उस नवजात शिशु को शहद आदि मतलब जैसे दिया जा सकता है?
हम्म, हम्म, जी।
देखिए, पहले तो बात यही कि कोई माँ ऐसी नहीं है दुनिया में जिसके पास अपने बच्चे के लिए दूध नहीं है। ज़रूरत होती है कि आत्मविश्वास हो, उसको पूरा भरोसा दिलाना चाहिए कि तुम्हारे पास बच्चे के लिए दूध है। और दूसरे थोड़ा हम लोग को सपोर्ट करना पड़ता है।
जी।
अगर बच्चे को, माँ को बच्चे को दूध नहीं पिला पा रही है और हॉस्पिटल में, तब तो हमारा स्टाफ सपोर्ट करता है, लेकिन अगर नहीं है हॉस्पिटल में घर आ गई है, तो ऐसी स्थिति में अगर आशा है या एरिया के एएनएम बहन जी हैं, उनसे अगर आप मिलेंगी तो वो आपको सपोर्ट करेंगी।
हम्म, हम्म।
लेकिन पहली चीज़ यही है कि बच्चे को पूरी कोशिश ये करनी है कि अपना ही दूध पिलाना है।
हम्म।
यहाँ पे एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि बच्चे को अगर आप रात में सकल कराती हैं तो आपको अगले दिन दूध बहुत अच्छा होता है।
हम्म। जी।
तो जिन माओ को ये महसूस होता है कि मेरे पास पूरा दूध बच्चे के लिए नहीं है, बच्चे का पेट नहीं भर रहा है, तो उसको कोशिश करनी है कि रात में दूध ज़्यादा पिलाना चाहिए।
हम्म।
रात के समय में प्रोलैक्टिन नाम का एक हार्मोन होता है जिसका सिक्रेशन ज़्यादा होता है, उससे बच्चे माँ को दूध ज़्यादा बनता है।
हम्म। जी। तो डॉक्टर साहब, हाँ,
तो रात में रात में सकलिंग बहुत फ़ायदेमंद है नेक्स्ट डे बच्चे को पूरा दूध देने के लिए। लेकिन दूध अपना ही पिलाइए, कोशिश ये करें कि ऊपर से दूध ना पिलाएं, जहाँ तक हो सके माँ को अपना ही दूध पिलाना चाहिए।
तो तो आज हमने बहुत सारी बातें जान ली माँ संपूर्ण प्यार के विषय के ऊपर। और अब चलते चलते आज का सवाल, और अब चलते चलते आज का सवाल, शिशु को घुट्टी, शहद आदि चटा दिया जाता है जो सही बात नहीं है। तो आपको बताना है कि शिशु को जो ऊपरी आहार देने की सही उम्र होती है वो क्या है। सवाल एक बार फिर से, जो शिशु को घुट्टी या चटनी या फिर ऐसी कोई शहद चटा दिया जाता है जो सही बात नहीं है, तो उसको जो खान पान है, शिशु की जो ऊपरी आहार देने का जो सही उम्र है वो क्या है, ये आपको बताना है। तो आपके जो पत्र होंगे उनको भेजने के लिए हमारा पता नोट कर लीजिए। हमारा पता है प्रस्तुतकर्ता Misson Health, कमरा नंबर 205, दूरदर्शन केंद्र 24 अशोक मार्ग, लखनऊ 226001। और हमारी ईमेल आईडी है mission health dot D D U P L K O at the rate of Gmail dot com. तो हमें आपके पत्रों का रहेगा बेसब्री से इंतज़ार। और डॉक्टर साहब, आप अपना कीमती समय निकाल के यहाँ पर आई और हमें इतनी सारी ज्ञानवर्धक बातें दी, हम सबको उजागर किया बहुत सारी बातों से, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी बात के साथ आइए आज के इस कार्यक्रम से हम इजाज़त लेते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। नमस्कार।